जय हिंद मेरे सभी प्यारे साथियों को, मैं हूं Rahul Jaiswal और आप देख रहे हैं बिहार बोर्ड का number one यूट्यूब चैनल real knowledge world. तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं आपके व्यंजन संधि के बारे में, और ये संधि का सीरीज चल रहा है या और ये आपका पार्ट सेवन है। तो चलिए फ्रेंड्स, आपका व्यंजन संधि में तो पहले हम लोग सात नियम पढ़ चुके थे, जिसमें आपका फोर नियम बाकी रह चुका था, ठीक है, उसको इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे। तो देखिए आपका पहला नियम क्या बोल रहा है। आपका जो नियम नंबर एट है वह बोल रहा है क्या, यदि श यदि डंटी श से पहले अ आ को छोड़कर, डंटी श से पहले अ आ को छोड़कर कोई भिन्न स्वर आए तो डंटी श का मूर्धन श हो जाता है। इसको आप समझिए, क्या बोला कि आपका जो है जोड़ से पहले, ठीक है, जोड़ से पहले जो है आपका केवल जो है अ या आपका आ, अ या आ को क्या करना है, छोड़ देना है, यानी इसको हटा देना है, ठीक है। आपका जोड़ के बाद ये आपका डंटी स रहेगा। बोल रहा है क्या, डंटी स से पहले, यानी इससे इधर पहले, डंटी स से पहले इस साइड, अगर अ आ को छोड़कर, ये दोनों को केवल छोड़कर, अब इस दोनों को छोड़ने के बाद अगर कोई भिन्न स्वर आ रहा है, भिन्न स्वर मतलब कोई दूसरा, भिन्न का मतलब होता है अलग, इसको छोड़कर अगर कोई दूसरा स्वर आ रहा है, चाहे वह ई हो या उ हो या री हो या ए हो या ओ हो या औ हो, कुछ भी अगर आए तो ये जो डंटी स है वो अपने आप जो है चेंज हो जाएगा किस में, तो मूर्धन स में आपका चेंज हो जाएगा। ये आपका नियम बोल रहा है। एग्जाम्पल देखा जाए, जैसे यहाँ पे तो आपका स रहेगा, ठीक है, और स से पहले देखिए यहाँ स से पहले आपका क्या रहना चाहिए, अ आ को छोड़कर कोई दूसरा स्वर रहना चाहिए। तो देखिए यहाँ पे डंटी स से पहले आपका क्या है, उ है ना, उ, क्योंकि यहाँ पे नू आपका है, तो नू का मतलब क्या होता है, आधा न और प्लस उ, और यहाँ पे आपका क्या है, स, इसका मतलब क्या हुआ कि स से पहले क्या है आपका ओ, क्या अ आ को छोड़कर है कि नहीं है, है, तो डंटी स बदलेगा किसमें, आपका मूर्धन स में। तो ये देखिए आपका ये अनु का अनु, डंटी स किसमें चेंज हुआ, मूर्धन स में, यानी अनुसंग। ठीक उसी प्रकार यहाँ पे ये आपका स है और स से पहले आपका क्या ई है, ये आपका ई, क्योंकि वी जो लिखा हुआ है, वी व में क्या लगा हुआ है आपका ई लगा हुआ है, मतलब डंटी स से पहले ई आ गया तो क्या हो जाएगा, ये डंटी स किसमें चेंज होगा, मूर्धन स में, मतलब क्या हो जाएगा, विषम हो जाएगा, ठीक है, वी का वी और ये सम क्या हो जाएगा, विषम हो जाएगा। अगला यहाँ पे देखिए आपका क्या है, ये आपका स तो है ही है, और स से पहले आपका क्या है, ई है, ई है ना, तो ये आपका चेंज होगा क्या, डंटी से किसमें चेंज हो जाएगा आपका मूर्धन स में, तो ये हो गया अभी, और ये डंटी से क्या हो गया, मूर्धन स, और ये सेक का सेक, अभिषेक हो गया। उसी प्रकार यहाँ पे आपका ये देखिए, ये आपका डंटी स, और डंटी स से पहले आपका क्या है, ई है, ई है, तो मतलब डंटी स किसमें चेंज होगा, मूर्धन स में, तो नी का नी और ये सिद्ध का सिद्ध, ये सिंपल है, ठीक है।
नियम नंबर नौ आपको क्या बोल रहा है, यदि म म हलंत के बाद, यदि म हलंत के बाद क से लेकर म तक, ठीक है, क से लेकर म तक का कोई व्यंजन वर्ण आए तो म का अनुस्वार हो जाता है। सिंपल है। देखिए क्या बोला कि आपका जोर से पहले जो है क्या रहेगा, म हलंत रहेगा, और जोर के बाद, यानी जोर के बाद, ठीक है, जोर के बाद जो है आपका क्या होगा, अगर क से लेकर क से लेकर म तक के बीच का अगर कोई भी वर्ण आ रहा है, कोई भी व्यंजन वर्ण आ रहा है, तो ये जो आपका म हलंत है वह अपने आप अनुस्वार में चेंज हो जाएगा। एग्जाम्पल देखा जाए, क्या बोला, यहाँ पे जोर से पहले तो आपको हमेशा म ही रहेगा, क्योंकि जोर के बाद आपका जो क्रिया होगा क से लेकर म तक। तो यहाँ पे देखिए ये आपका म हलंत, ठीक है, और म हलंत के बाद ये क्या है आपका त, तो त जो है क से लेकर म तक के बीच में आता है कि नहीं आता है, आता है ना। तो ये आपका म हलंत चेंज होगा किस में, आपका अनुस्वार में। तो ये स, ये म का क्या हो जाएगा अनुस्वार, ठीक है, और ये तोष का तोष क्या हो गया, संतोष। समझ में आ रहा होगा ना फ्रेंड्स, समझ में आ रहा तो कमेंट जरूर कीजिए और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। देखिए अगला एग्जाम्पल क्या है आपका, ये सम, ये सम जोर बंध, तो ये आपका जोर से पहले तो म रहेगा ही रहेगा, क्योंकि जोर के बाद हमको देखना है कि क से लेकर म तक के बीच कोई आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो ये जो ब है, क्या आपका क और म के बीच क्या व्यंजन वर्ण है कि नहीं, तो है। तो मतलब म जो है किसमें चेंज होगा आपका अनुस्वार में। ये डंटी सा का डंटी सा और ये म आपका चेंज होगा किसमें, अनुस्वार में, और ये बंध का बंध क्या हो जाएगा, संबंध। सिंपल है, ठीक है। अगला यहाँ पे देखा जाए, ये आपका क्या हो गया, ये आपका सम, ठीक है, और सम के बाद क्या है, ये च। तो यहाँ पे देखिए म हलंत के बाद आपका च आ गया, इसका मतलब क्या हुआ, जो च है वो आपका क से म तक का बीच का व्यंजन वर्ण है कि नहीं है, है। तो इसका मतलब हुआ कि म जो चेंज होगा किसमें, अनुस्वार में हो जाएगा, यानी ये हो गया सम का यानी स, और ये म क्या हो गया अनुस्वार, और ये चय का चय संशय हो जाएगा। ये आपका समजोड़ कल्प, ठीक है, समजोड़ कल्प हो जाएगा। तो यहाँ पे ये म के बाद क्या है, क, और क से म के बीच के वर्ण है कि नहीं, हाँ क है। तो इसका मतलब म अनुस्वार में, यानी स का स, म का क्या हो जाएगा अनुस्वार, और ये कल्प का कल्प। नियम नंबर आपका दस, दस क्या बोल रहा है कि यदि यदि म के बाद, यदि म हलंत के बाद म आए तो द्वित्व म हो जाता है, ठीक है, म हो जाता है। यहाँ पे समझिए क्या बोला, क्या बोला है, यदि आपका यहाँ पे जोर से पहले आपका म हलंत रहे, ठीक है, और जोर के बाद भी अगर आपका म आए, अगर ऐसा आपको कहीं भी दिखाई दे रहा है, म हलंत के बाद अगर म आ रहा है, यानी जोर से पहले आपका आधा म हो और जोर के बाद भी आपका म हो, तो इसका मतलब है कि ये दोनों म मिलकर क्या हो जाएगा, द्वितीय म हो जाएगा। मतलब द्वितीय का मतलब ऐसे होता है, ये दोनों आपस में ऐसे म में बदल जाएगा। चलिए एग्जाम्पल देखा जाए, जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल देखिए, जोर से पहले आपका क्या है, म है, देखिए जोड़ से पहले म और जोड़ के बाद भी क्या है, म है, तो ये दोनों मिलकर क्या हो जाएगा, इस तरह का द्वितीय म हो जाएगा ना। तो यहाँ पे देखिए ये डंटी स का डंटी स, ठीक है, और ये दोनों म मिलकर क्या हो गया, डबल यानी द्वितीय म में बन गया, और ये आकार का आकार, ये न का न, क्या हो गया, सम्मान। अगला यहाँ पे देखिए ये आपका जोड़ से पहले क्या है, आपका म हलंत है, जोड़ के बाद भी क्या है, आपका म है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो आपका म दोनों मिलकर क्या बनेगा, द्वितीय म में बनेगा ना, मतलब स का स और ये ये दोनों म क्या हो गया, डबल म हो गया, द्वितीय म हो गया, और ये ती का ती सम्मति, क्या हो गया, सम्मति। नियम नंबर आपका ग्यारह क्या बोल रहा है, यदि म हलंत के बाद य, र, ल, व, तलाब स, मूर्धन्य स, डंटी स, अगर इसमें से अगर आपका कोई भी वर्ण आ रहा है तो म हलंत के क्या हो जाएगा, अनुस्वार हो जाएगा। मतलब क्या हुआ कि आपका जोर से पहले आपका म हलंत रहेगा, ठीक है, जोर से पहले आपका जो है म हलंत रहेगा, और जोर के बाद इतना में से कोई भी अगर आपका वर्ण आ रहा है, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक कोई भी अगर वर्ण आ रहा है तो ये म हलंत जो है क्या चेंज होगा, अनुस्वार में चेंज हो जाएगा। चलिए एग्जाम्पल देखा जाए, समझ में आ जाएगा आपको। तो यहाँ पे देखिए एग्जाम्पल, फर्स्ट एग्जाम्पल देखा जाए क्या बोल रहा है, यहाँ पे ये जोर से पहले आपका म तो रहेगा ही, और जोर के बाद देखिए ये स, ये जो स है क्या इस यहाँ से है कि नहीं है, तो है, मतलब क्या ये म जो है किसमें चेंज होगा, अनुस्वार में। तो ये स का स, म का क्या हो जाएगा, अनुस्वार, और ये सार का सार क्या हो गया, संसार हो गया। उसी प्रकार यहाँ पे ये आपका म हलंत के बाद क्या आ गया, वी। वी का मतलब क्या हो गया, वी का मतलब अगर तोड़ा जाए इसको तो वी क्या हो जाएगा, आधा व, और क्या हो जाएगा ये आपका ई में, मतलब जोड़ के बाद जो है आपका व है कि नहीं है, वह है, मतलब जो है आपका म किसमें चेंज होगा, अनुस्वार में चेंज होगा। ये स का स, म का अनुस्वार, और विधान का विधान क्या हो जाएगा, संविधान हो जाएगा। यहाँ पे देखिए ये म के बाद क्या है, वाद, यानी वह है, तो म किसमें चेंज होगा, अनुस्वार में, यानी स का स, म का अनुस्वार, ये वाद का वाद क्या हो जाएगा, संवाद हो जाएगा। उसी प्रकार आपका जो है ये क्या हो गया, म के बाद क्या है, ये र है, तो ये म किसमें चेंज होगा, आपका अनुस्वार में, क्या हो जाएगा, संरक्षण। तो फ्रेंड्स इसी प्रकार आपका जो Vyanjan sandhi समाप्त होता है। और वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा, और हाँ चैनल पर अगर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और हम लोगों का एक न्यू चैनल फिर आया, ठीक है, सेकेंड चैनल, ठीक है, जीके जीएस एकेडमी, उस चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिसका लिंक जो है आपका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। और आप हमें फेसबुक, ट्विटर भी, इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। और इस वीडियो का पीडीएफ, ठीक है, आप टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।